आज जिस पर्सनालिटी की हम बात करेंगे वो रहते तो धरती पे हैं, लेकिन उन्हें पूजा जाता है भगवान की तरह। भगवान श्री राम को हमने देखा तो नहीं है, लेकिन भगवान श्री राम कैसे थे, उनका स्वभाव क्या था, उनके आदर्श क्या थे और किस तरह का नेचर उनका था, ये सब हमने जाना इन्हीं को देखकर। इनका स्टारडम किसी भी Bollywood एक्टर से बहुत बड़ा है। ये कहना गलत नहीं होगा कि जहां Bollywood स्टार का स्टारडम हर फ्राइडे बदलता है, वहीं इनका स्टारडम कायम है पिछले 30 सालों से। बात करेंगे भगवान श्री राम का किरदार निभाने वाले एक्टर Arun Govil की। Arun Govil की लाइफ से जुड़ी वो बातें मैं आपको बताऊंगी जो आपने शायद ही सुनी होंगी। कब फिल्मों में रोमांटिक हीरो के रूप में काम करने वाले Arun Govil बन गए भगवान श्री राम। क्यों जिस सीरियल ramayan ने उन्हें अमर कर दिया, उसी सीरियल की वजह से वो हो गए जॉबलेस। और कैसे इस कलयुग में Arun Govil, जिन्हें पूजा जाता है, हर जगह उनकी इज्जत होती है, उनके साथ भी लोगों ने धोखा किया। Arun Govil का जन्म हुआ मेरठ में। इनके फादर गवर्नमेंट जॉब में थे, मदर हाउसवाइफ थी और इनके फादर Arun Govil के लिए भी चाहते थे कि वो भी आगे जाकर गवर्नमेंट जॉब में ही रहें। Arun Govil के पांच भाई थे और इनकी दो बहनें थी। अपने स्कूल की पढ़ाई करने के दौरान ही ये स्कूल की कई कल्चरल एक्टिविटीज़ में काम किया करते थे। कल्चरल में इंटरेस्ट तो था, लेकिन कभी सोचा नहीं था कि आगे जाकर वो एक्टिंग या थिएटर से जुड़ेंगे। स्कूल और कॉलेज की पढ़ाई खत्म करने के बाद Arun Govil मुंबई आ गए। यहाँ पर उनके भाई विजय रहा करते थे, उनका बिजनेस था और विजय के साथ ही वो उनके बिजनेस में साथ देने के लिए मुंबई आ गए थे। कम ही लोग जानते हैं कि टीवी होस्ट तबस्सुम Arun Govil की भाभी है। तो बस क्या, अपने भाई के साथ Arun Govil रहते थे और भाई के साथ ही बिजनेस में काम बटा रहे थे। लेकिन कुछ टाइम बाद उन्हें फील होने लगा कि वो ये बिजनेस विजनेस नहीं कर पाएंगे और तब उन्होंने एक्टिंग की इच्छा जाहिर की। कुछ टाइम इधर उधर ऑडिशंस दिए और पहली बार इन्हें काम दिया राजश्री ने। जी हाँ, वो फिल्म पहेली बना रहे थे और इस फिल्म में Arun Govil ने एक छोटा सा रोल किया था। रोल तो छोटा था लेकिन Arun Govil का इम्पैक्ट था। Arun Govil का काम राजश्री प्रोडक्शंस को इतना ज़्यादा पसंद आया कि उन्होंने Arun Govil को अपनी तीन अगली फिल्मों के लिए साइन कर लिया था। और ईयर 79 में Arun Govil as a lead hero दिखाई दिए राजश्री प्रोडक्शन की फिल्म सावन को आने दो में। इस फिल्म में उनकी लीड एक्ट्रेस थी जरीना वहाब और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई। इनफैक्ट इस फिल्म ने Arun Govil को स्टार बना दिया था। इसके बाद Arun Govil नजर आए सांच को आंच नहीं और राधा और सीता में, लेकिन ये फिल्में उतनी वंडरफुल नहीं रही। ईयर 1980 में Arun Govil हमें नजर आए फिल्म जुदाई में। इस फिल्म में लीड एक्टर थे जितेंद्र और लीड एक्ट्रेस थी रेखा।
इसके बाद 81 में वो नजर आए राजश्री की फिल्म जियो तो ऐसे जियो में, यानी कि कहा जा सकता है कि Arun Govil के करियर में अब तक राजश्री का बहुत बड़ा हाथ था। लेकिन सावन को आने दो, सांच को आंच नहीं, राधा और सीता और जियो तो ऐसे जियो के अलावा Arun Govil कोई भी खास बड़ा काम नहीं कर पाए थे। अगर वो बड़ी फिल्म में काम भी कर रहे थे तो धीरे-धीरे उनको सपोर्टिंग एक्टर या फिर साइड हीरो के रोल्स मिल रहे थे, क्योंकि ये इंडस्ट्री का वो टाइम था जब कंपटीशन अपने चरम सीमा पे था। जी हाँ, अमिताभ बच्चन Bollywood में आ चुके थे, शत्रुघ्न सिन्हा चल रहे थे, धर्मेंद्र चल रहे थे, जितेंद्र, मिथुन, ये सभी एक्टर्स उस वक्त बॉक्स ऑफिस को डोमिनेट कर रहे थे और सब में नंबर वन बनने की होड़ लगी हुई थी। और अगर बात करें नई जनरेशन यानी कि सनी देओल और संजय दत्त, तो ये एक्टर्स भी आने की तैयारी कर रहे थे। यही कारण था कि Arun Govil as a lead hero अपनी जगह नहीं बना पाए और धीरे-धीरे वो सपोर्टिंग रोल्स में आ गए। वो हिम्मत वाला फिल्म में भी नजर आए। जब करियर में कुछ खास होता नजर नहीं आया तब Arun Govil ने टीवी का रास्ता पकड़ा और इसी दौरान वो ramanand sagar के vikram betal में काम कर रहे थे। इसमें इन्होंने राजा विक्रमादित्य का रोल निभाया था। जिस वक्त Arun Govil vikram betal की शूटिंग कर रहे थे तभी उन्हें सुनने में आया कि ramanand sagar ramayan करके सीरियल बना रहे हैं और उसमें कई कैरेक्टर्स की ज़रूरत है। ऐसे में Arun Govil ने खुद आगे जाकर ramanand sagar को अप्रोच किया और उन्होंने कहा कि मैं राम का रोल कर सकता हूँ। ramanand sagar ने उनका ये ऑफर तुरंत रिजेक्ट किया और उन्होंने कहा कि राम का रोल तो नहीं, लेकिन अगर भरत, लक्ष्मण ये रोल तुम करना चाहो तो मैं सोच सकता हूँ। ऐसे में Arun Govil ने कह दिया कि नहीं, मेरी इच्छा है कि मैं राम का रोल ही करूंगा। Arun Govil के कहने पर ramanand sagar ने उनके ऑडिशंस ले लिए थे, लेकिन वो ऐसे ही ताकि Arun Govil को बुरा नहीं लगे, क्योंकि उन्होंने राम के लिए ऑलरेडी किसी को साइन कर लिया था, शूटिंग डेट अनाउंस हो गई थी और कैरेक्टर्स भी फाइनल हो गए थे। ऐसे में Arun Govil ने भी अपने आप को समझा लिया था कि ये सीरियल तो मेरे हाथ से जा चुका है। लेकिन ramayan की शूटिंग के कुछ ही दिनों पहले ramanand sagar का Arun Govil को कॉल आता है और वो कहते हैं कि मुझे तुमसे अच्छा राम और कोई भी नहीं मिला, इसीलिए सिलेक्शन कमेटी ने तुम्हें राम के रोल के लिए फाइनलाइज किया है। बस क्या था, Arun Govil ने जो चाहा वो उन्हें मिल गया था। इसके बाद उनके लुक टेस्ट हुए, साथ ही लुक के साथ उनके एक्सप्रेशंस के भी बहुत सारे टेस्ट हुए थे। इसी दौरान जब भगवान राम का पूरा कैरेक्टर डिसाइड हो गया था कि वो कैसे चलेंगे, कैसे बात करेंगे, उनका तौर तरीका क्या होगा, ये सब फाइनल होने के बाद ramanand sagar को कुछ कमी लग रही थी। उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि सब कुछ होते हुए भी क्या चीज़ मिसिंग लग रही है। तब उन्होंने Arun Govil को मुस्कुराने को कहा और जैसे ही उस राम के अवतार में Arun Govil ने एक छोटी सी स्माइल दी, उन्हें Arun Govil में साक्षात भगवान राम दिखे और इस तरह से ramayan में Arun Govil को भगवान राम के किरदार के लिए सेलेक्ट कर दिया। ramayan की ज्यादातर शूटिंग महाराष्ट्र और गुजरात के बॉर्डर उमरगांव में हुई।
कई दिनों तक इन्हें वहीं पर शूटिंग करना पड़ता था। वेल, वहां पर ज़्यादा फैसिलिटीज तो नहीं थी, लेकिन रामायण सीरियल के लिए पूरी टीम इतनी ज़्यादा पैशनेट थी कि किसी चीज़ की कमी महसूस ही नहीं हुई। वैसे Arun Govil ने अपने इंटरव्यू में बताया था कि जिस वक्त वो रामायण के लिए जा रहे थे तब उन्हें उनके कलीग्स ने, उनके इंडस्ट्री फ्रेंड्स ने रोका था, क्योंकि तब माइथोलॉजिकल सीरियल्स को इतना बड़ा नहीं माना जाता था और उनके फ्रेंड्स ने उन्हें कहा था कि तुम ये गलत ट्रैक पर जा रहे हो और तुम अपने करियर को खराब कर रहे हो। लेकिन उन सबको इग्नोर करते हुए Arun Govil ने वही किया जो वो करना चाहते थे। भगवान राम का किरदार कैसा जा रहा है और Arun Govil को लोग पसंद कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, ये उन्हें पता चल गया जब इस सीरियल के छः से सात एपिसोड्स एयर हो चुके थे। जी हाँ, रामायण के कुछ ही एपिसोड्स एयर हुए थे और तभी लोगों के कॉल्स आने लगे, लोग इनसे मिलना चाहते थे, कौन है भगवान राम, कौन है सीता जी, कौन है लक्ष्मण। तब इन्हें अलग-अलग इवेंट्स के इनवाइट्स आने लगे। Arun Govil ने कई किस्से शेयर किए जिससे उन्होंने बताया कि भगवान राम की छवि उनके साथ कुछ इस तरह चिपक गई थी कि रियल लाइफ में कोई भी उन्हें Arun Govil के नाम से जानना ही नहीं चाहता था। उनके लिए तो Arun Govil भले ही स्क्रीन पे हो या बिना स्क्रीन पर, वो सिर्फ भगवान राम ही थे। लोगों का उनकी तरफ प्यार कितना था ये इसी बात से जान सकते हैं कि किसी के भी घर में अगर भगवान राम की पूजा करनी होती थी तो तब तस्वीर भी Arun Govil की ही होती थी, क्योंकि भगवान श्री राम के नाम पर हम सिर्फ Arun Govil को ही जानते हैं, क्योंकि उन्होंने ही ये किरदार निभाया और बताया कि भगवान राम कैसे थे। Arun Govil बताते हैं कि एक बार वो अपने शूटिंग के सेट पर बैठे हुए थे। वो कैजुअल ड्रेस में थे, जीन्स और टी शर्ट पहनी थी। तब एक लेडी आई अपने बच्चे को लेकर और बस वो पूछ रही थी कि राम भगवान कहाँ है, भगवान राम कहाँ है। इसके बाद किसी ने फाइनली उन्हें Arun Govil से मिलवाया। एक बार तो वो देखकर पहचानी नहीं, लेकिन बाद में उन्हें रियलाइज हो गया कि ये ही भगवान राम है और ये ही रामायण सीरियल में आते हैं। Arun Govil को तब बहुत अजीब लगा जब उस लेडी ने अपने बच्चे को Arun Govil के पैरों में रख दिया और कहा कि भगवान आप इसे ठीक कीजिए, ये बहुत ज़्यादा बीमार है। तब Arun Govil ने उसे समझाने की कोशिश की कि मैं भगवान राम नहीं हूँ, मैं सिर्फ किरदार निभाता हूँ, आप मेरे पास लेके आए हैं, इससे अच्छा आप हॉस्पिटल लेके जाइए और अगर आपको किसी फाइनेंशियल सपोर्ट की ज़रूरत है तो मैं आपको दे देता हूँ। वो लेडी बहुत देर तक नहीं मानी, लेकिन बाद में बहुत मुश्किल से समझाकर उसे भेजना पड़ा। वेल, ये एक किस्सा नहीं है। Arun Govil बताते हैं कि एक बार एक बिजनेस फैमिली में उन्हें गेस्ट बनाकर बुलाया गया, तो जो बिजनेसमैन था खुद, जो बहुत ही करोड़पति आदमी था, वो आकर Arun Govil के चरणों में गिर गया। Arun Govil ने बोला कि आप ये क्या कर रहे हो? तब उन्होंने बोला, हमने भगवान राम को जितना भी जाना है वो आपके रूप में ही जाना है और मेरी ये श्रद्धा आपके प्रति नहीं, मेरे भगवान राम के प्रति है। अब जब लोगों के कुछ ऐसे जवाब आते हैं तो Arun Govil कैसे जनता को रोक सकते हैं अपने पैर छूने से?
Arun Govil बोलते हैं कि सीरियल को ख़त्म हुए तीस साल हो गए, लेकिन आज भी लोग आकर मेरे पैर छूते हैं। वेल, ये तो कहानी है Arun Govil की, लेकिन अगर टीवी की बात करें तो टीवी पर उन दिनों जब भी रामायण आया करता था तो लेडीज़ अपना सिर ढक लेती थी, शूज़ दूर खोलती थी और उसके बाद सब चुपचाप बस रामायण देखते थे। इस सीरियल का असर कुछ ऐसा था कि एक बार वाराणसी के घाट पर जब इस सीरियल के कुछ एपिसोड्स को शूट किए गए तब वहां पर ram sita और लक्ष्मण को देखने के लिए लाखों में लोग आए और उस दिन उन्हें पता चल गया था कि वाकई में इस सीरियल ने उन्हें स्टार बना दिया है। रामायण ने टीवी पर सभी सीरियल की टीआरपीस के रिकॉर्ड तोड़ दिए थे। इनफैक्ट पहले सिर्फ 52 एपिसोड शूट किए गए थे, लेकिन बाद में टोटल 72 एपिसोड्स बनाए गए। जब तक Arun Govil रामायण से जुड़े हुए थे और रामायण में काम कर रहे थे तब तक उन्हें एहसास था कि वो कितने बड़े स्टार हैं। इनफैक्ट इवेंट्स में जाते थे तब भी उन्हें रियलाइज हो गया था कि हमें लोग पहचानने लग गए हैं और हमारा स्टारडम बहुत बड़ा हो गया है। लेकिन इस स्टारडम की असलियत उन्हें तब पता चली जब रामायण के बाद उन्होंने इंडस्ट्री में काम ढूंढना शुरू किया। जी हाँ, रामायण की शूटिंग तो खत्म हो गई थी, अब नेक्स्ट क्या करें, वही करेंगे जो करते आए हैं, यानी कि फिल्में और फिल्मों में काम। Arun Govil ने दो तीन प्रोडक्शन हाउसेस के चक्कर लगाए तो हर जगह से उन्हें यही जवाब मिल सकता था कि हम आपको काम कैसे दे सकते हैं। एक्चुअली हुआ ये था कि भगवान राम की छवि इतनी ज़्यादा हावी हो गई थी Arun Govil पर कि उन्हें अब फिल्मों में कोई भी रोल देने से पहले सोच रहा था। हीरो का रोल नहीं दे सकते क्योंकि रोमांस कैसे करवाएंगे, विलन का रोल तो दे ही नहीं सकते क्योंकि भगवान राम की इमेज इनके साथ जुड़ी हुई है। साथ ही साइड हीरो का भी अगर रोल दें तो उसमें कुछ पावरफुल रोल देना पड़ेगा। ऐसे ही कॉमेडी का रोल तो दे नहीं सकते क्योंकि भगवान राम की इमेज लगी हुई है। यही कारण था कि रामायण के बाद Arun Govil का फिल्मी करियर खत्म सा हो गया। हालांकि उन्होंने कुछ फिल्मों में काम किया, लेकिन इन फिल्मों में वो एज अ रिपोर्टर या पुलिस ऑफिसर ही नजर आए हैं क्योंकि अब उनके लिए रोल्स बहुत ही ज्यादा लिमिटेड हो गए थे। हथकड़ी, दो आंखें बारह हाथ, ये वो कुछ फिल्में थी जिसमें Arun Govil as a supporting actor नजर आए थे। और इसके बाद एक फिल्म आई जिसमें Arun Govil, जो कि अब तक राम के लिए जाने जाते थे, उन्होंने इस फिल्म में पहली बार लक्ष्मण का किरदार निभाया था। जी हाँ, ये फिल्म थी luv kush और इस फिल्म के लीड एक्टर थे जितेंद्र। जया प्रदा लीड एक्ट्रेस थी और जहां इस फिल्म में जितेंद्र ने राम का किरदार निभाया था, वहीं Arun Govil इस फिल्म में लक्ष्मण का किरदार निभाते नजर आए थे। वेल, Arun Govil का कहना है कि राम का किरदार तो वो ऑलरेडी निभा चुके थे, इधर उन्हें किरदार लक्ष्मण का मिल रहा था, लेकिन ये एक फिल्म थी और वो बहुत टाइम से फिल्में करना चाह रहे थे। लेकिन ये वो कुछ आखिरी फिल्में थी जिसमें Arun Govil हमें एज एन एक्टर नजर आए। फिल्मों के ऑफर्स तब तक उनके पास खत्म ही हो गए थे। ऐसा नहीं है कि Arun Govil ने फिल्मी करियर को रिवाइव करने की कोशिश नहीं की, उन्होंने कोशिश तो बहुत की। जब Bollywood में बात नहीं बनी तो वो साउथ में भी गए, लेकिन वहां पर भी लोगों का वही एटीट्यूड था। कोई भी Arun Govil को राम के अलावा किसी और इमेज में देखना ही नहीं चाहता था। ये बात इस इंसिडेंट से प्रूव होती है कि साउथ की इस फिल्म के दौरान एक बार शूटिंग ब्रेक में Arun Govil जो कि स्मोक करते थे वो सेट पर स्मोक कर रहे थे, तो वहां पर उस सेट से एक बंदा आता है Arun Govil के पास और वो वहीं की लैंग्वेज में इतना कुछ सुना जाता है जिससे Arun Govil को ये तो रियलाइज हो गया कि उसने बहुत कुछ बोला है। और उस दिन Arun Govil को पता चला कि उस आदमी का कहना था कि भगवान राम होके तुम ये किस तरह की हरकत कर रहे हो। उस दिन Arun Govil को समझ आ गया था कि उन्होंने लोगों के दिल में इमोशनल स्पेस बना ली है और अब वो इस स्पेस को कभी भी नहीं तोड़ पाएंगे, क्योंकि ये वो टाइम था जब सिनेमा को एंटरटेनमेंट के लिए नहीं बल्कि इमोशन के लिए देखा जाता था। और जिस कदर ramayan ने घर किया लोगों के दिलों में, शायद ही कोई ऐसी फिल्म या टीवी सीरियल था जिसने लोगों के दिल में इस तरह से जगह बनाई हो। Arun Govil को काफ़ी बार ऑफर्स भी आए उनकी इमेज को तोड़ने के लिए। वो कहते हैं कि कई मैगजीन्स ने उन्हें कहा कि आप हमारे लिए कवर शूट कर लो, हाथ में सिर्फ ग्लास पकड़कर। लेकिन अब Arun Govil को समझ आ गया था कि लोगों से उनका ये जो रिलेशन है ये इमोशनल बॉन्ड हो गई है और अब उन्हें अपने इस कैरेक्टर की मर्यादा में ही रहना पड़ेगा। यही कारण है कि अब Arun Govil को किरदार तो नहीं मिल रहे थे, लेकिन काम तो करना था, इसीलिए उन्होंने अपनी एक प्रोडक्शन कंपनी स्टार्ट कर दी और इसी दौरान वो दूरदर्शन के लिए कई सीरियल्स बनाया करते थे। साथ ही अगर कभी भी इवेंट्स में या फंक्शंस में Arun Govil को बुलाया जाता था तो वो अपना गेटअप सिर्फ कुर्ता ही रखते थे। उन्होंने कभी भी जीन्स और टी शर्ट जैसे फंकी लुक्स स्पॉट नहीं किए। हालांकि शर्ट और पैंट ज़रूर पहनी है, लेकिन हमेशा कहीं भी गए हैं तो सादगी से ही गए हैं। वेल, ताजुब की बात है जो Arun Govil Bollywood में आए थे as a hero, lead actor बने थे, सपोर्टिंग एक्टर बने थे, वो नेगेटिव रोल्स करना चाहते थे, वो रोमांटिक हीरो बनना चाहते थे, वो अब भगवान के रूप में पूजे जाने लगे थे। एक तरह से ये अच्छा भी था, लेकिन दूसरी तरह से बुरा भी था, क्योंकि उनका एक्टिंग का करियर यहीं आकर ख़त्म हो गया। लेकिन ये कहना भी गलत नहीं होगा कि जैसी स्टारडम इन्हें मिली वैसी स्टारडम इंडस्ट्री के किसी Bollywood एक्टर की भी नहीं है। वेल, कम ही लोग जानते हैं कि राम का किरदार करने वाले Arun Govil खुद 79 में ही उन्होंने शादी कर ली थी। उनकी वाइफ श्रीलेखा भी एक एक्ट्रेस है, वो थिएटर और टीवी करती है। साथ ही उनकी एक बेटी है और एक बेटा भी है। इनफैक्ट बेटे की शादी भी हो चुकी है और उसके भी बच्चे हैं। ramayan को आज भले ही 30 साल हो गए हैं, लेकिन तब से लेकर अब तक Arun Govil ने कोई भी ऐसी हरकत नहीं की है जिसके थ्रू लोगों को उनकी इस हरकत से ठेस पहुंचे और भगवान राम की छवि बिगड़े। उन्होंने इस इमेज को कहना पड़ेगा कि बहुत अच्छे से संभाला। लेकिन वहीं लोगों ने कलयुग में राम जैसे Arun Govil को भी धोखा दे दिया। उनके साथ ये धोखा तब हुआ था जब ईयर 2010 में Arun Govil ने अंधेरी में एक फ्लैट बुक करवाया था। इस फ्लैट के लिए उन्होंने 15 लाख रुपए बिल्डर को दे दिए थे।
पाँच महीने निकले, छः महीने निकले, बिल्डर ने जो टाइम गैप दिया उसमें वो अपना कमिटमेंट पूरा ही नहीं कर पाया। इनफैक्ट जिस जगह के लिए उन्होंने पैसा दिया था उस जगह पर एक फ्लैट तो दूर की बात, एक ईंट भी नहीं पड़ी थी। और तब जाकर Arun Govil को पुलिस और कोर्ट की मदद लेनी पड़ी अपने वो पंद्रह लाख रुपए फिर से निकलवाने के लिए। तो कहते हैं ना कि जहां एक तरफ Arun Govil को भगवान राम की तरह पूजा जाता है, वहीं भगवान राम को भी इस कलयुग में इस तरह की हरकतें झेलनी पड़ जाती है। Bollywood का शायद ही कोई हीरो होगा जिसका किरदार उसकी असल जिंदगी पर भारी पड़ा होगा। Arun Govil ने फिल्में और भी की है, लेकिन रामायण जैसा किरदार कहीं नहीं किया। वहीं रामायण तो और भी बनी है, लेकिन ramanand sagar जैसी रामायण और Arun Govil जैसे राम हमें कहीं भी नजर नहीं आए, यानी कि ये दोनों एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करते हैं। बेशक रामायण टीवी सीरीज के कारण Arun Govil ज़्यादा फिल्में तो नहीं कर पाए, लेकिन उन्हें जो स्टारडम मिला है वो इतनी फिल्में करने के बावजूद नहीं मिल पाता। और शायद इसी स्टारडम की रेस्पेक्ट करते हैं Arun Govil, इसीलिए वो कहते हैं कि भले ही मैं ज़्यादा कुछ नहीं कर पाया, लेकिन मुझे जितना मिला उतना अच्छा है। इस कैरेक्टर ने जहाँ उन्हें नाम दी, पहचान दी, इज्जत दी, वहीं बहुत सारी बुरी हरकतें उन्होंने भगवान राम बनने के बाद छोड़ी, जिसमें से एक चीज़ थी स्मोकिंग। इस इंडस्ट्री में जहां किरदार हर फिल्म के साथ बदलता है, वहीं Arun Govil के साथ उनके भगवान राम की इमेज पिछले तीस सालों से है। रामायण लोगों को याद तो थी, लेकिन उसके बारे में बात कम होती थी। और अब जब लॉकडाउन के दौरान फिर से रामायण को टेलीकास्ट किया जा रहा है तो वाकई में वो सारी यादें ताज़ा हो गई। वेल, आपको क्या लगता है, अपनी इमेज को क्रॉस करके या अपनी इमेज को तोड़कर Arun Govil को दूसरी फिल्में कर लेनी चाहिए थी, या इंडस्ट्री को भी उन्हें विलेन और हीरो के रोल्स दे देने चाहिए थे, या फिर Arun Govil ने जो किया वो ठीक किया, अपनी इमेज को कैरी किया और भगवान राम के किरदार को कभी भी खराब नहीं होने दिया, उसे नीचा नहीं दिखाया? कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें। कब की और कैसे में आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलेंगे Bollywood की एक और स्टोरी के साथ। तब तक के लिए लाइक करें हमारा Facebook page Bollywood Thikana, follow करें हमें इंस्टा पे और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल Bollywood Thikana.